Assalamu alaikum, कैसे हैं आप सब लग अवीद है, सब ठीक ठाक होंगे, और रमजान के रोजे बहुत अच्छे से गुजरे होंगे, तो माज़ा सबसे पहले तो क्योंकि बाहर काम हो रहा है, इस वज़े से काफी शोर हो रहा होगा, तो जी, आज मैं अफ्तारी के लिए बनाने लगी क्योंकि रोज में इतना सवान बना लेती थी, और सब खायाने जाता था क्योंकि हम सिरो दो लोग हैं, तो मैं दिखाती हैं कि मैं अज क्या क्या बना रही हूं, क्योंकि ये वीडियो का आप लोग भी सोच रहे होंगे, क्योंकि असल में हुआ ये है, क्योंकि असल में काट करी हूं तो अगर जिस किसी ने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंड़ी वो सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें थैंक यू यह जी यहां पर मैंने पिज़े के लिए उसकी चिकिन की टापिंग तयार की है और यहां मेरा मुट बन रहा है मैं वो भी आपको दिखाती हूं मैं आज ग्रेवी वाला बना रही हूं यह देखें जी बहुत ही मज़े का बहुत ही माशाला से अच्छा बन रहा है तो यह मेरा बन चुक है क्योंकि मैंने जो मटन है वो पहले ही वाइल करके उसके अंदर बस मसाले बगर बी दोढिये मेरे अपट करने वाइल करती हूं यह कि यह दो टब कर दू मेरा घून हो गए लेगा अफिस्त यह इसके बारे आटी है मैं आपको दिखाती है यहां प्रने फिज्टे की वाइवर्ट सोस बना रही थी इसके हंदर मैंने थोड़ा सा मैड़ा है और मैने इसको अच्छे से बूना है थोड़े से ऑईल के अंदर फिर में इसको अंदर दू डाले दू डालने के बाद इसको कॉंटिन्यूस चलाते रहना ताकि जो मैदा है वह अच्छे से इसके मिक्स हो जाए इसके बाद मेरे पास यहां क्रीम पढ़िए जिब थोड़ा सा और अच्छे स पून जितनी आपने कुकिंग क्रीम अड़ कर दिया है जब कुकिंग क्रीम अड़ करेंगे ना तो तब आपने कोई चीज वगर आड़ नहीं करनी इसकी सास के अंदर सिर्फ टॉपिंग पर जब आप उसको चिकन और बाकी जो सबदियां वगर आप अपनी मर्जी से लगा करेंगे उस टेम आप वहां पर सिर्फ चीज आड़ कर सकते हैं इसके दिर आप एड़ ना करें क्योंकि बहुत ठीक हो जाएगी और फिर ज्यादा मज़ा नहीं आएगा जब चीज चीज हो जाएगी तो जी अब बारी आती है जूस बनाने की तो आज मैं जूस बना रही जूस बना लिया है और मैं फोड़े जिल्दी बना कर रख लेती हूं ताकर मुझे आइस वगयरा एड़ना करनी पड़े और मैं वैसे ही जूस को ठंडा कर सकूँ तो थोड़े मैं जिल्दी बना लेती होती हूं कि ये मेरा जूस बन चुका था तो आज मैं सोच भी थी काफी दिन और बात कि मैं टैंग और रूफजा क्यों बना रही हूं क्योंकि रमजान का महीन है सारा दिन बना बुका प्यासा रहता है और उपर से ये जो ड्रिंक्स वगरा है ये पीके को फाइदा तो नहीं होता बस ये एक तरह से चसका ही है तो बना फ्रेश जूस इस क्यों न पिए तो अगर आप लोगों की तरफ भी कोई घर में भी टैंग ये रुफजा को जादर प्रफर कहरा तो इससे अच्छा बंदा फूट्स खा ले या जूस वगरा पी ले तो ये देखें जी माशाला से मेरी जो डूर एडी हो चुकी है अब अच्छे से इसको इसकी पिज़े की शेप में लेकर आते हैं आप चेक करें ज़रा इसकी सॉफ अब यहां पर आफिजी कि अल्मोस डान है क्योंकि एक्वल इसका आपने देखना है कि एक्वल रहे चारो साइट जो हैं वो बराबर रहें कोहीं से कोई मोटा कोई पता ना हो यहां पर मैंने पिज़े पर अनियन चिकन ओलिव और चीज जो है वो अच्छे से स्प्रेट कर होती है मैं वो यूज करूंगी मौजरेला चीज मेरे पास खतम हुई थी तो मैं इसकी ही टापिंग करूंगी तो उसके बाद इसके अंदर इसके उपर जो है मैं कुछ चिली फ्लेक्स और ऑलिव जो है मैं वो स्प्रिंकल कर दूंगी फिर यहां पर अब टाइम हो गया था साफ तारी का तो मैं जल्दी जल्दी रोटी बना रही थी और साथ में मैं चाय बना रही थी क्योंकि अफ्तारी को फारन बाद मुझे चाय चाय यह दिया थी है तो आवट को मैंने 30 मिनिट्स के लिए अच्छी से गरम कर लिया था अब मैं जो पिज़ा है वो बेक करने के यह उसको अंदर रख रही थी और मिनिमम 15 मिनिट के बाद मैं इसको बाहर निकाल के पिर मैं आपको दिखाती हूँ तब तक मैं फिर स्लैप साफ कर रही थी क्योंकि मैंने रोटी बनाई थी तोड़ा सा उसका जो खुश काटा होता है वो गिर गया था मुझे होता है मैं फॉ वीडियो क्लिप करी थी बहुत सॉफ्ट बना था आप लोग भी जरूर ट्राइक करें और मुझे वेरे चैनल के सब्सक्राइब हो लाइक जरूर करें